हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल में। और 4000 शिक्षक पदों के लिए लिखित परीक्षा बहुत जल्दी होने वाली है, आप लोग अब तैयार रहें। ये जूनियर लेवल की वैकेंसी है, मैं आपको बता दूं। और एडेड जूनियर हाई स्कूल में 4000 शिक्षक और कुछ प्रधानाध्यापक इन पदों पर भर्ती होगी, जिसके लिए अब परीक्षा नियामक प्राधिकारी को जिम्मा दे दिया है, ठीक है, राज्य स्तरीय लिखित परीक्षा का। और इन भर्तियों पर से सरकार ने सारे प्रतिबंध हटा लिए हैं, यानी अब तक जो भी बाधाएं थी वो हटा लिया, ठीक है। तीन हज़ार उनचास एडेड जूनियर हाई स्कूल हैं और इनमें लगभग चार हज़ार, तो मान लीजिए कि एक विद्यालय में एक और किसी किसी में दो ऐसे पद खाली हैं। शिक्षा सेवा चयन आयोग के पूरी तरह से क्रियाशील होने के बाद भर्ती का जिम्मा आयोग का होगा। राज्य सरकार जो है इसमें देखिए यहाँ पर क्या है कि भर्ती के लिए बीटीसी B.Ed डिग्री के साथ स्नातक में न्यूनतम 50 प्रतिशत अंक अनिवार्य होगा, यानी B.Ed भी फॉर्म डाल सकते हैं, बीटीसी भी फॉर्म डाल सकते हैं। भर्ती होगी राज्य स्तर पर। इसका सिलेबस मैं एक दिन बोर्ड पे खड़े होकर के जो चौदह विषय हैं, करंट अफेयर, मैथमेटिक्स, विज्ञान, गणित, ये सारी चीज़ें मैं आपको डिस्कस करूंगा। आयु की सीमा न्यूनतम 21, अधिकतम 40, लेकिन आपको आपकी कैटेगरी के अनुसार आपको छूट भी मिलेगी। प्रबंधक अब स्वीकृत रिक्त पदों की सूचना जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को देंगे। बीएसए इसे विभाग के निदेशक के सामने रखेंगे। निदेशक इसका परीक्षण करने के बाद चयन की कार्रवाई करेंगे। तो अब आपके सामने, ठीक है, हालांकि यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि भर्ती के लिए लिखित परीक्षा होगी जिसका उत्तीर्णांक भी तय होगा, यानी एक कट ऑफ तय होगा। भर्ती के लिए बीटीसी B.Ed डिग्री के साथ स्नातक न्यूनतम 50 प्रतिशत अंक अनिवार्य होगा, यानी वो है। टेट CTET की बात इसमें नहीं कही गई है, लेकिन मांगेगा। बिना टेट CTET पास शिक्षकों को रखेगा नहीं। जूनियर के लिए आपका जूनियर लेवल का टेट CTET मांग सकता है, अभी तक तो नहीं मांगा है, लेकिन आगे आप ये खबर देख सकते हैं कि आपको CTET या टेट पास लोगों को ही आवेदन करवाया जा सकता है। तो अब इसके लिए तैयार रहें और बस तैयारी के लिए व्हाट्सअप नंबर है आपकी स्क्रीन पर, जुड़ जाइए, चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे। और जूनियर लेवल की वैकेंसी SUPERTET के लिए आप सभी विषय के नोट्स और प्रैक्टिस सेट के लिए अभी से जुड़ जाइए, ताकि हम आपको इसकी क्लासेस 8 जनवरी UPTET के एग्ज़ाम के बाद चला दें और आप शुरू से इस कोर्स के साथ जुड़ पाएँ तो आपको सारा लाभ मिले। तो बस अपना नाम और डिस्ट्रिक्ट नेम दो चीज़ें लिख करके हमें इस व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें और इस वैकेंसी के लिए आप सभी को all the best. Thank you.